नमस्कार दोस्तों, ConceptKing में आपका स्वागत है। दोस्तों जो आज हम चैप्टर पढ़ने वाले हैं वह है बहुउद्देश्यीय नदी घाटी परियोजना। इसमें हम पढ़ेंगे कि बांध भारत में किस किस क्षेत्र में पाए जाते हैं और कौन सी नदी पे कौन सा बांध है, कौन से राज्य में कौन सा इम्पोर्टेंट बांध है, डैम है। तो आज हम देखेंगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन को देखेंगे। तो चलिए अपनी आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए जो सबसे पहला जो सब टॉपिक है इसमें जो नर्मदा घाटी परियोजना है, कुछ नदियां हैं और उन नदियों पे कुछ इंपॉर्टेंट बांध है, तो उनको हम क्रम से देखेंगे। देखिए ये बहुत फैक्चुअल टॉपिक है ये वाला, बस हमें यही ध्यान में रखना है कि नर्मदा घाटी पर कौन सा बांध है या ये वाला बांध किस राज्य में स्थित है। तो कुछ फैक्ट है, इसको आप बिल्कुल ध्यान से देखना है आपको। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है कि सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्यों के क्या नाम है। देखिए जो सरदार सरोवर परियोजना है तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए सरदार सरोवर परियोजना मेनली कहाँ पर है। देखिए सरदार सरोवर परियोजना तो आपके माइंड में गुजरात क्लिक करना चाहिए, ठीक है ना। तो सरदार सरोवर परियोजना गुजरात राज्य में गुजरात राज्य में है, नर्मदा नदी पर। और इससे जो लाभान्वित हो रहे हैं, देखिए गुजरात के आसपास आप देश देखें, वो राज्य देखेंगे तो महाराष्ट्र है इसके पास, मध्य प्रदेश है इसके पास और राजस्थान है। देखिए गुजरात की जो सीमा लगी हुई है, आप ध्यान से देखना मैप को, तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान। दक्षिण में देखेंगे तो महाराष्ट्र है, उत्तर में देखेंगे राजस्थान है और इसके पूर्व में देखेंगे तो मध्य प्रदेश है। तो उसका जो राइट आंसर है वह है ए, ए इसका राइट आंसर है। तो सरदार सरोवर परियोजना जैसे ही आए तो आपके माइंड में तुरंत क्लिक करना चाहिए नर्मदा नदी पर है और कहाँ पर है, गुजरात में। और गुजरात के से संबंधित मतलब गुजरात की सीमा किन राज्यों से मिलती है, तो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान, ये क्षेत्र लाभान्वित होते हैं, ये स्टेट लाभान्वित होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ए, ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है। तो सरदार सरोवर जो बांध है वो नर्मदा नदी पर बनाया गया है और कहाँ पर है, गुजरात में, मुख्य गुजरात में। लाभान्वित किन कौन कौन से स्टेट हो रहे हैं, तो चार स्टेट का आपको ध्यान रखना है। देखिए गुजरात से जिन राज्यों की सीमा मिलती है वही सरदार सरोवर बांध से लाभान्वित हो रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी सरदार सरोवर परियोजना से संबंधित है। तो सरदार सरोवर परियोजना से नर्मदा नदी संबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ए, ए इसका राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, सरदार सरोवर से सर्वाधिक लाभ मिलता है। ठीक है, तो गुजरात, उड़ीसा, राजस्थान और मध्य प्रदेश। तो <clears throat> आप देखेंगे गुजरात, मध्य प्रदेश और राजस्थान, ये तीन स्टेट में ये लाभान्वित होते हैं, लेकिन इसमें पूछा कि सर्वाधिक लाभ किन्हें मिलता है, तो इसको ध्यान में रखना कि मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का राइट आंसर है कि सबसे ज़्यादा जो लाभ मिलता है वो मध्य प्रदेश में। देखिए सरदार सरोवर बांध से नर्मदा नदी के जल का पैंसठ पॉइंट अट्ठारह प्रतिशत हिस्सा मध्य प्रदेश को प्राप्त होता है, तो ये ध्यान में रखना है। ठीक है, गुजरात को इतना मिलता है, तो सबसे पहले आपको मध्य प्रदेश ध्यान में रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सरदार सरोवर परियोजना के विरोध में है? ठीक है, तो मेधा पाटकर, तो उसका जो राइट आंसर है मेधा पाटकर है, ये इसके विरोध में है। क्यों? क्योंकि पर्यावरण को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है इनसे, इस वजह से। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा बांध नर्मदा नदी पर नहीं है? देखिए चार बांध के नाम आपको दे रखे हैं, तो उसमें से जो है बाण सागर, बाण सागर वो नर्मदा नदी पर नहीं है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो डी है, बाण सागर। जबकि बरगी, ओंकारेश्वर और इंदिरा सागर ये आपके कहाँ पर है? ये नर्मदा नदी पर स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इंदिरा सागर बांध नर्मदा नदी पर स्थित है। देखिए कुछ महत्वपूर्ण बांध है, आप नदी नोट कर लेना और नदी के आगे ही कुछ इंपॉर्टेंट बांध, जैसे इंदिरा सागर बांध कहाँ पर है? नर्मदा नदी पर है। और सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है। तो कुछ इंपॉर्टेंट बांध आपको ध्यान में रखना है। ओंकारेश्वर बांध किस किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर। तो कुछ इंपॉर्टेंट बांध, केवल आपको वही बांध याद रखने हैं जो पिछले साल के पेपर में पूछे गए हैं, क्योंकि बांध तो नहीं तो दोस्तों इतने भर के, इतने दुनिया भर के बांध बने हुए हैं, कहाँ तक इनको याद रखेंगे। तो सबसे अच्छा तरीका यही होता है जो पिछले साल के क्वेश्चनों में रिपीट बांध है ना, केवल उनको याद रखे, या पिछले साल के क्वेश्चन में जो पूछे गए बांध हैं डैम, क्योंकि घुमा फिरा के एग्जामिनर उन्हें ही पूछेगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित जलाशयों में से किस एक में मध्य प्रदेश का हरसुद कस्बा जलमग्न हुआ है? तो इंदिरा सागर, इसका राइट आंसर है इंदिरा सागर। अगला क्वेश्चन है कि ओंकारेश्वर परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक से संबंधित है? तो ओंकारेश्वर परियोजना किससे संबंधित है? नर्मदा नदी से। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है बी, बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा बचाओ आंदोलन किस बांध की ऊंचाई बढ़ाने के निर्णय का विरोध कर रहा है? तो सरदार सरोवर। ठीक है, नर्मदा बचाओ आंदोलन सरदार सरोवर बांध की ऊंचाई बढ़ाने का विरोध कर रहा है। उल्लेखनीय है कि नर्मदा घाटी परियोजना मध्य प्रदेश, गुजरात एवं महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है बी। देखिए अगला जो टॉपिक है भाखड़ा नांगल बांध। तो भाखड़ा नांगल एक परियोजना किसकी है? तो हरियाणा, पंजाब और राजस्थान की। ठीक है ना, तो ध्यान में रखना हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, ये तीन स्टेट है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कौन सा राज्य समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? तो हरियाणा, पंजाब, राजस्थान। तो जहाँ पे भी ये लिखा हो वह टिक कर देना, तो सी इसका राइट आंसर है, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान। देखिए नर्मदा नदी पे जो बांध है सरदार सरोवर है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो किस स्टेट से जुड़ा हुआ है? चार स्टेट, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, इंपॉर्टेंट है। भाखड़ा नांगल बांध जो है वो किन स्टेट से संबंधित है? हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, इंपॉर्टेंट है, तो आप नोट करना इनको। अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो सतलज नदी पर बनाया गया है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है डी। आप अपने मैप पे लोकेट करना सतलज नदी को, और सिंधु की एक सहायक नदी है। देखिए अगला है कावेरी नदी पर बने वाले बांध। देखिए पहला जो क्वेश्चन है, निम्न निम्नांकित में से कौन भारत का सबसे पुराना जल शक्ति उत्पादन केंद्र है? तो शिव समुद्रम, शिव समुद्रम इसका राइट आंसर है। अगला है शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो कर्नाटक में। देखिए दोस्तों वही बांध इंपॉर्टेंट है जो पिछले साल के क्वेश्चन में दे रखे हैं। मैं बार बार आपको यही बताऊंगा क्योंकि इतने सारे बांध है कहाँ से याद करोगे आप, और याद करना भी ठीक नहीं है इतने सारे बांधों को कहाँ तक याद करोगे। तो कावेरी नदी के जल बंटवारे का विवाद किन राज्यों से संबंधित है? तो तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और पुडुचेरी। इसका राइट आंसर है डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु और कर्नाटक का जल विवाद किससे संबंधित है? तो कावेरी नदी से। तो गोदावरी, कृष्णा, कावेरी हम पढ़ते हैं, दक्षिण भारत की प्रमुख नदियां हैं, तो उससे रिलेटेड है। अगला है नागार्जुन सागर बांध, एक इंपॉर्टेंट है तभी यहाँ सब टॉपिक लिखा है। हीराकुंड बांध इंपॉर्टेंट है तभी सब टॉपिक है, है ना। तो पहला क्वेश्चन है इसके कि भारत के किस राज्य में नागार्जुन सागर परियोजना है? तो नागार्जुन सागर परियोजना कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। तो उसका जो राइट आंसर है वह है ए, ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर स्थित है वह है, तो कृष्णा नदी पर स्थित है। कृष्णा नदी पर ही आपकी नागार्जुन सागर परियोजना अवस्थित है, तो उसका राइट आंसर है डी। नागार्जुन सागर स्थित है कहाँ पर है? कृष्णा नदी पर। बी इसका राइट आंसर है। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए अगला जो सब टॉपिक है वो है आपका हीराकुंड बांध। ठीक है, तो हीराकुंड बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो महानदी पर हीराकुंड बांध बनाया गया है, तो उसका राइट आंसर सी। देखिए सिंपल से क्वेश्चन इसमें पूछेगा आपसे कि हीराकुंड बांध कहाँ पर है? महानदी पर। इससे कौन कौन से राज्य लाभान्वित हो रहे हैं उनका नाम बताना है, तो उड़ीसा राज्य में है ये। महानदी पर निर्मित बांध का नाम कौन सा है? तो हीराकुंड, तो इसका राइट आंसर है सी। चंबल घाटी परियोजना देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, चंबल नदी पर कौन सा बांध निर्मित है? तो चंबल नदी पर गांधी सागर बांध निर्मित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है सी। सी इसका राइट आंसर है।
देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदी घाटी परियोजनाओं में से एक का लाभ एक से अधिक राज्यों को प्राप्त होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदी घाटी परियोजनाओं में से किस एक का लाभ, कोई एक है, एक का लाभ एक से अधिक राज्यों को प्राप्त होता है। देखिए जो चंबल घाटी परियोजना है वो राजस्थान एवं मध्य प्रदेश लाभान्वित होते हैं उससे, ठीक है ना। और जो आपकी मयूराक्षी परियोजना है उससे पश्चिम बंगाल एवं झारखंड लाभान्वित होते हैं। और हीराकुंड बांध से उड़ीसा और शरावती, हीराकुंड बांध से उड़ीसा लाभान्वित होता है। और आपके जो शरावती परियोजना है इससे कर्नाटक राज्य को लाभ प्राप्त होता है। तो सबसे ज़्यादा दोस्तों ए और बी है ना, तो ए और बी में से कोई सा भी एक आंसर हो सकता है। तो अगर आपको टिक ही करना हो तो चंबल घाटी परियोजना आप टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि गांधी सागर बांध निम्नलिखित में से किस एक का भाग है? तो गांधी सागर बांध किसका भाग है? चंबल परियोजना का। तो ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कूट से करना। देखिए गांधी सागर, गोविंद सागर, जवाहर सागर, गोविंद वल्लभ पंत सागर। तो मैं बताना है कि चंबल घाटी योजना से कौन से संबंधित नहीं है, ठीक है। देखिए चार ऑप्शन आपके सामने, और चंबल घाटी से मैं बताना है कौन से संबंधित नहीं है। इसमें दो तो संबंधित होंगे और दो संबंधित नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए सिमेट्री दे रखी है यहाँ पे, एक दो तीन चार दो तीन एक चार, यानी दो तो गलत है दो सही है आपके इसमें से। सिमेट्री का मतलब यही होता है, ठीक है। तो इसमें से जो संबंधित नहीं है वो है आपके एक तो गोविंद सागर और गोविंद वल्लभ, गोविंद वल्लभ पंत सागर, तो ये सम्मिलित नहीं है, जबकि गांधी सागर और जवाहर सागर का संबंध चंबल घाटी परियोजना से है, ठीक है। तो राइट आंसर है इसका सी, सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय जलाशय चंबल नदी पर बनाया है? तो राणा प्रताप सागर, तो इसका राइट आंसर है बी, बी इसका राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है, टिहरी बांध उत्तराखंड प्रदेश में निर्माण किया जा रहा है कौन सी नदी पर? तो भागीरथी नदी पर। टिहरी बांध उत्तराखंड प्रदेश में निर्माण कहाँ किया जा रहा है? भागीरथी नदी पर। टिहरी जल विद्युत परियोजना निम्नलिखित में से किन नदियों पर बनाई गई है? तो भागीरथी एवं मिलांगना। तो उसका जो राइट आंसर है वह डी, भागीरथी एवं मिलांगना। अगला क्वेश्चन है कि टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स निम्नलिखित में से किस नदी पर अवस्थित है? तो भागीरथी पर। इसका राइट आंसर है बी, भागीरथी नदी पर। अगला क्वेश्चन है कि टिहरी बांध बनाए हैं, तो टिहरी बांध कहाँ पर बना है? टिहरी नदी पर, यमुना नदी पर, अलकनंदा नदी पर, गंगा नदी पर। देखिए गंगा नदी पर बना है, ठीक है ना। इनमें से जो राइट आंसर है वो डी, क्योंकि ये नज़दीक है, ठीक है। बना तो भागीरथी नदी है, लेकिन भागीरथी विकल्प नहीं होगा तो गंगा ठीक होगा। क्यों? क्योंकि तभी तो गंगा नदी बनती है उनसे।
अगला जो क्वेश्चन है, देखिए कुछ मैप दे रखा है यहाँ पे, टिहरी बांध के अवस्थान को चित्रित किया गया है। तो यहाँ पे ए सी बी डी हमें बताना है टिहरी बांध कहाँ पर है, ठीक है। तो हमें पहले तो नदी का नाम पता होना चाहिए, तो टिहरी बांध कहाँ पर है? अलकनंदा नदी पर, सी पे, सी राइट आंसर है। देखिए दामोदर घाटी परियोजना है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। देखिए जो पहला क्वेश्चन है वह है तिलैया बांध इस नदी पर निर्मित है। तो तिलैया बांध किस नदी पर स्थित है हमें यह बताना है। तो तिलैया बांध झारखंड में है और ये कहाँ पर है? बराकर नदी पर, ठीक है, बराकर नदी पर ये अवस्थित है। तो इसका राइट आंसर है वह है बी, बराकर नदी। अगला क्वेश्चन है मैथोन बेल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? तो बराकर नदी पर। इसका राइट आंसर है बी। देखिए कथन ए दे रखा है, आर दे रखा है, आपको बताना है कि कौन सा ठीक है। तो पढ़ते हैं, नर्मदा घाटी कॉरपोरेशन के विकास के पूर्व दामोदर नदी पश्चिम बंगाल में दुख की नदी मानी जाती है। अगला, दामोदर अपनी ऊपरी भाग में तीव्रता से प्रवाहित होती है तथा इसके निचले भाग में इसका बहुत बहाव धीमा हो जाता है। देखिए कंसेप्ट पर आधारित है क्वेश्चन, और आप एक चीज़ ध्यान रखना इनमें, यूपीपीसीएस ने अगर आप पिछले साल के पेपर देखेंगे तो 10 में से 6 बार कम से कम, ठीक है, तो 10 में से 6 बार इसका जो आंसर मिलेगा ना कथन ए और आर का, तो मिलेगा कि दोनों ही ठीक है और उसकी सही व्याख्या भी करता है। 10 में से 6 बार आप देख सकते हैं, पिछले साल के पेपर आप एनालाइज करेंगे तो आप पाएंगे उसमें ये आंसर मिलेगा कि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है, अगर दोनों पॉजिटिव स्टेटमेंट हैं तो, ठीक है ना। अगर इसमें कुछ स्टेटमेंट में चेंज कर रखा है, कुछ नेगेटिव बात है या कुछ आलोचना वाली बात कर रखी है स्टेटमेंट में, तो गलत हो सकता है। लेकिन अगर दोनों पॉजिटिव है, कुछ ऐसी बात नहीं कर रखी है, किसी स्कीम की आलोचना कर रखी है या कुछ ऐसी बात कर रखी है जो ठीक नहीं लग रही है, तो गलत हो सकता है। अदरवाइज आपके 10 में से 6 से 7 बार ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है, वह ऑप्शन होता है। चाहे तो आप चेक कर सकते हैं पिछले साल के पेपरों को। तो उसका राइट आंसर आपने देखा है ए, ठीक है। आप इसके एक्सप्लेनेशन पढ़ सकते हैं, कंसेप्ट पर आधारित क्वेश्चन है कि हाँ दामोदर घाटी, दामोदर जो नदी है अपने ऊपरी भाग में तीव्रता से प्रवाहित होती है तथा निचले भाग में इसका बहाव बहुत धीमा हो जाता है। देखिए बहुत ही कंसेप्ट पर आधारित क्वेश्चन है ये वाला कि दामोदर जो नदी है देखिए ऊपरी भाग में तीव्रता से बहेगी और नीचे जैसे जैसे आ जाएगी उसका बहाव धीमा हो जाएगा। किसी भी नदी के बारे में आप देखेंगे तो सबके बारे में यही बात होती है, ऊपर जब निकलती है किसी पहाड़ नदी या किसी पहाड़ से, किसी झरने से या कहीं झील से, तीव्रता से बहेगी ऊपर से और नीचे आके दोस्तों बहाव धीमा हो जाता है। तो आपने देखा तो इसका राइट आंसर था ये। अगला क्वेश्चन है कि दामोदर घाटी निगम की स्थापना कब हुई थी? तो 1948 में। तो राइट आंसर है डी। देखिए विविध परियोजनाएं इससे देखते हैं।
ये सूची एक को आपको सूची दो से मिलाना है। देखिए सबसे पहले देखिए आपको ध्यान से पढ़ना है कि उकई, उकई बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए उकई परियोजना कहाँ पर है, ठीक है। और फिर जायकवाड़ी, बेशक आपको जायकवाड़ी ना पता हो। और फिर पढ़ते हैं आपका खड़क, खड़गवासला, फिर मयूराक्षी। अब नदियाँ पढ़ी हैं गोदावरी, आम्बी, मोथा, तापी। देखिए बहुत ही आपको ध्यान से पढ़ना है, उकई बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में रिपीट है। तो उकई परियोजना कहाँ पर स्थित है? तापी नदी पर, तो ए का फोर, ठीक है। और जो मयूराक्षी नदी है, तो मयूराक्षी परियोजना मयूराक्षी नदी पर ही है, लेकिन इसमें दोस्तों ये नहीं है, तो आप इसको छोड़िए एक मिनट, इस फोर्थ वाले को छोड़िए। तो सबसे पहले हम उकई का तापी, तो ए का फोर्थ, तो सबसे पहले हम इससे आंसर लगाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये हमें हंड्रेड वन परसेंट पता है कि उकई जो परियोजना है वो तापी नदी पर स्थित है, क्योंकि कई बार एग्जाम में रिपीट भी है। तो ए का फोर, तो ए का फोर आप देखेंगे तो ए और बी में है, तो सी तो कट गया दोस्तों और डी भी कट गया। देखिए हम फिफ्टी फिफ्टी तक आराम से पहुंच गए हैं, क्योंकि उकई कई बार एग्जाम में रिपीट भी है और हमें पता भी है, ठीक है। अब देखिए जायकवाड़ी जो परियोजना है वो गोदावरी नदी पर है, तो बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, ठीक है। और खड़क सवाल आपकी मूथा नदी पर है, तो सी का थर्ड, सी का थर्ड कौन सा है दोस्तों? सी है रहा आपका और थर्ड ये रहा। देखिए इससे आपका राइट आंसर कौन सा निकल गया? बी, बी इसका राइट आंसर है। देखिए मयूराक्षी नदी, देखो आम भी इन्होंने लिख रखा है, जबकि मयूराक्षी जो परियोजना है वो मयूराक्षी नदी पर ही है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना, बेशक आपको ये वाला ना पता हो पॉइंट मयूराक्षी वाला, लेकिन इसमें से हमें क्या इन्फॉर्मेशन निकालनी है इस क्वेश्चन में से, एक तो हमें पता होना चाहिए उकई परियोजना तापी नदी पर है, और हमें पता होना चाहिए कि जायकवाड़ी परियोजना कहाँ पर है, गोदावरी में। तो ये दो इंपॉर्टेंट हैं, तो आप इसको ध्यान में रखना है। देखिए उकई तापी, जायकवाड़ी गोदावरी, मयूराक्षी मयूराक्षी, खड़गवासला मोथा। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित युग में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है। तो आप ए बी सी डी पढ़िए, तो जब जो हमें पता है हम कम से कम उसको टिक करते हैं। देखिए उकाई प्रोजेक्ट तापी नदी, तो ये तो ठीक है ना, तो इसका पता है कि ये तो आंसर हो नहीं सकता, ए बी सी में से कोई होगा, तो वन थर्ड तक तो हम एटलीस्ट पहुंच ही गए हैं यहाँ पर। जबकि जो तवा है, तवा प्रोजेक्ट है वो तवा नदी पर है, ठीक है ना, तो बी इसका राइट आंसर है। तवा जो है, तवा जो परियोजना है वो आपकी तवा नदी पर अवस्थित है, तो राइट आंसर है बी, जबकि ए और सी ठीक है आपके।
अगला क्वेश्चन है कि हीराकुंड परियोजना, हल्दिया रिफाइनरी, तारापुर परमाणु केंद्र, कुद्रेमुख पहाड़ियाँ, और आप पढ़िए ना पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, कर्नाटक और महाराष्ट्र। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है हीराकुंड परियोजना, आपको पता होना चाहिए कहाँ पर है, ठीक है। और आपको कुद्रेमुख पहाड़ियाँ भी पता होना चाहिए, कई बार पूछा गया है कुद्रेमुख पहाड़ियाँ। तो हीराकुंड परियोजना कहाँ पर है? उड़ीसा में। तो ए का टू, तो सबसे पहले ए का टू आप देखिए, ए रहा आपका, और टू एक तो ए में है और सी में है, तो बी तो दोस्तों एलिमिनेट हो गया है और डी भी आपका एलिमिनेट हो गया है। और कुद्रेमुख जो पहाड़ियाँ वे कहाँ पर है? कर्नाटक में। देखिए जो थोड़े से शब्द हिंदी के अजीब से होते हैं ना, थोड़े उन्हें प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा डिफिकल्टी होती है, कुद्रेमुख, मुल्लू मलाई, कुछ इस तरह के वर्ड दोस्तों दक्षिण भारत से रिलेटेड होते हैं। तो कर्नाटक भी कहाँ है? दक्षिण भारत में, और कुद्रेमुख पहाड़ियाँ कर्नाटक में है। तो डी का थ्री, डी का थ्री कहाँ पर है? ये देखिए, देखिए आपको कैसे पता लगेगा कि इन वर्ड होगा। देखिए जब आप नेशनल पार्क पढ़ते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व पढ़ते हैं, तो आप पाएंगे जो दक्षिण भारत के नेशनल पार्क है, बायोस्फीयर रिजर्व है, तो उनके नाम थोड़े से दोस्तों डिफिकल्टीज होती है लेने में, है ना। और दक्षिण भारत में ऐसे नाम प्रचलित है, रेड्डी, विजय देवरकोंडा, इस तरह के नाम प्रसिद्ध होते हैं। ऐसी वहाँ पे पहाड़ियाँ भी नाम है, तो ऐसे आप ध्यान में रखना है। तो कुद्रेमुख पहाड़ियाँ कहाँ पर है? कर्नाटक में। तो डी का थ्री, तो डी का थ्री इसमें है, तो सी इसका राइट आंसर है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए हिमाचल प्रदेश बांध अब सतलज नदी पर बनाया जा रहा है, इस बांध को बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो भाखड़ा बांध में आने वाली तलछट मिट्टी को रोकना, अपवाह क्षेत्र में वन लगाना, हिमाचल प्रदेश में सिंचाई के लिए जल देना, मछलियाँ पालना। तो हिमाचल प्रदेश बांध सतलज नदी पर बनाया जा रहा है, तो इस बांध को बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? ए, भाखड़ा बांध में आने वाली तलछट मिट्टी को रोकना। तो उसका जो राइट आंसर है वह है ए, ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित जल विद्युत परियोजना में से कौन सी परियोजना भारत ने भूटान के साथ सहयोग से बनाई है? देखिए उस साल करंट अफेयर में रहा होगा चर्चा में, तो चूका बांध है। चूका बांध भारत और भूटान, भारत ने भूटान के सहयोग से बनाई है, ठीक है। तो उसका राइट आंसर है सी। देखिए अगला क्वेश्चन है, इनको पढ़िए, भाखड़ा, हीराकुंड, इडुक्की, नागार्जुन सागर, ये चारों बांध ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनको आपको याद करना चाहिए, बिल्कुल याद होनी चाहिए आपको कि भाखड़ा बांध कहाँ पर है, हीराकुंड बांध कहाँ पर है, इडुक्की कौन सी नदी पर है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर है। तो भाखड़ा बांध जो है दोस्तों सतलज नदी पर है, ठीक है। तो ए का फोर।
तो ए का फोर टिक करा हमने। और नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर है? देखिए नागार्जुन सागर, देखिए नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पर है, तो आपको पता होना चाहिए बिल्कुल। तो डी का फर्स्ट, तो सबसे पहले हम भाखड़ा से स्टार्ट करते हैं। तो ए का फोर, तो ए का फोर दोस्तों किसमें है? ए में नहीं है, ना ही सी में है, तो बी और डी फिफ्टी फिफ्टी तक हम यहाँ पहुँच गए हैं। और नागार्जुन सागर कहाँ पर है? डी का फर्स्ट, डी का फर्स्ट दोस्तों केवल और केवल बी ऑप्शन में है, तो राइट आंसर है बी। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन UPPSC बहुत पूछता है, हर साल पंद्रह सोलह सत्रह अठारह बीस तक मतलब पहुंच जाता है नंबर पूछने के। इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, अगर आपको एक या दो भी पता होगा ना तो आप इसका आंसर आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो हीराकुंड आपको पता होना चाहिए, हीराकुंड बांध किस नदी पर है? महानदी पर। इडुक्की बांध किस नदी पर है? पेरियार नदी पर। तो आपको ये पता होना चाहिए, चारों बांध इंपॉर्टेंट है, रिपीट मिलेंगे आपको ये बांध। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित परियोजनाओं में कौन तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश तथा कर्नाटक का संयुक्त कार्य है? तो तेलुगु गंगा, तेलुगु गंगा इनका संयुक्त कार्यक्रम है, तो राइट आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है, तेलुगु गंगा परियोजना में से किस शहर को पानी मिलेगा? तो मद्रास, चेन्नई। ठीक है ना, तो चेन्नई को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है कि बहुउद्देश्यीय नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? देखिए बहुउद्देश्यीय नदी घाटी परियोजना को मतलब चार व्यक्ति के यहाँ पे नाम दे रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है। आधुनिक भारत का मंदिर कहा था, तो किन्होंने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने। ठीक है, तो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे, प्रथम प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने कहा था कि आधुनिक भारत के मंदिर हैं, तो राइट आंसर है बी। देखिए अगला क्वेश्चन है, देखिए सूची एक को आपको सूची दो से मिलाना है। तो आप पढ़ेंगे सबसे पहले कावेरी, कृष्णा, नर्मदा और चंबल। ठीक है, और आप पढ़ेंगे अलमट्टी, मेटूर, गांधी सागर, सरदार सरोवर। देखिए ये आपके बांध हैं, तो आपको थर्ड और फोर्थ गांधी सागर और सरदार सरोवर, तो ये तो पता बिल्कुल ही होना चाहिए। ठीक है, बेशक आपको अलमट्टी का ना पता हो, मेटूर का ना पता हो, लेकिन गांधी सागर और सरदार सरोवर बहुत इंपॉर्टेंट बांध है, तो ये पता होना चाहिए। तो सरदार सरोवर जो बांध है वो किस नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी पर। ठीक है, तो इनमें से नदी कौन सी होगी? देखिए फोर का ये, ठीक है, तो सी का फोर। और जो आपकी गांधी सागर बांध है वो किस नदी पर है? चंबल पर, चंबल एरी। सबसे पहले इनसे आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। तो सी का फोर और सी का फोर दोस्तों, सी आपका यहाँ पे यहाँ, तो सी देखिए दोस्तों, एक तो बी में है आपका और एक है डी में, तो ए और सी तो एलिमिनेट हो गया है ना।
और चंबल है आपकी गांधी सागर पे, तो डी का थ्री, तो डी का थ्री दोस्तों किसमें, केवल और केवल बी में, तो राइट आंसर हो गया बी। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन ऐसे होते हैं दोस्तों, ठीक है, जरूरी नहीं आपको चारों पता हो, लेकिन आपको कम से कम तो दो पता होना चाहिए। हमने आज तक जितने भी क्वेश्चन किए हैं उसमें से दस, दस में से नौ हमने दो बार में ठीक कर दिए हैं, ठीक है ना। दस क्वेश्चन है और इनमें से अगर नौ क्वेश्चन लिए जाए तो अगर हमें दो ही इन्फॉर्मेशन पता हो तो हम उनका आंसर तक पहुंच चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, अलमट्टी बांध किस नदी पर स्थित है? तो अलमट्टी बांध किस नदी पर स्थित है? तो कृष्णा नदी पर, ठीक है, इसका राइट आंसर है सी। देखिए अलमट्टी बांध रिपीट है ना, तो आप इसको नोट करें। देखिए यहाँ भी पूछा गया है और सत्तानवे में भी, तो अलमट्टी बांध कब है? कृष्णा नदी पर है, तो ये इंपॉर्टेंट बन गया है, अब दो बार रिपीट है। देखिए सूची एक और सूची दो से बता, मिलाना है आपको। मैटूर, मयूराक्षी, नागार्जुन सागर, हीराकुंड, ये आपके स्टेट के नाम दे रखे हैं और बताना आपको कौन सा बांध किस स्टेट में है। देखिए नागार्जुन सागर आपको पता होना चाहिए, हीराकुंड का आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो नागार्जुन सागर बांध कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में, तो सी का टू, ठीक है। तो सबसे पहले नागार्जुन सागर से ही निकालते हैं, तो सी का टू, तो सी का टू दोस्तों कहाँ पर है? सी ये रहा आपका, और टू, टू देखिए फर्स्ट ऑप्शन में देखिए तुरंत निकल गया आंसर, पहले वाला ए आंसर है। देखिए केवल हमें ये पता था, हीराकुंड भी बेशक ना पता हो मैं, लेकिन पता होना चाहिए हमें हीराकुंड बांध कहाँ पर है, ठीक है ना। हीराकुंड उड़-, उड़ीसा में है, बहुत इंपॉर्टेंट बांध है। तो डी का फोर, डी का फोर ये रहा दोस्तों, ये रहा। हीराकुंड से भी निकल जाता आंसर आपका और नागार्जुन सागर से भी। अब आपके लिए ये दो इन्फॉर्मेशन नहीं है, देखिए मैटूर और मयूराक्षी ये रिपीट है, अभी पीछे भी क्वेश्चन पूछा गया है इस तरह का, तो आपको पता होना चाहिए मैटूर कहाँ है, मयूराक्षी कहाँ है। देखिए पिछले साल का क्वेश्चन करने का यही बेनिफिट है, जो रिपीट है उनकी आप पे पकड़ होनी चाहिए, घुमा फिरा के एग्जामिनर उन्हीं से क्वेश्चन बनाएगा। मैटूर कहाँ है? तमिलनाडु, और मयूराक्षी कहाँ है? पश्चिम बंगाल। देखिए अगला क्वेश्चन है, ये परियोजनाएं दे रखी हैं आपके और ये नदियाँ, तो इडुक्की, माता टीला, नागार्जुन सागर और पोंच मांदा, पोंच पोचमपाद है ना, इस तरह का वर्ड है कुछ। और ये नदियाँ दे रखी हैं बेतवा, गोदावरी, कृष्णा और पेरियार। नहीं, इनमें से अगर आप पढ़ेंगे तो सबसे पहले हमें पता है कि नागार्जुन सागर बांध कहाँ पर है, ठीक है ना, तो हमें पता है कृष्णा नदी पर है। तो सी का थ्री, तो सी का थ्री दोस्तों हम निकालते हैं सबसे पहले ये। तो सी का थ्री में देखते हैं यहाँ पे, देखिए सी का थ्री ए बी सी में सब में डी, डी में नहीं तो डी एलिमिनेट कर दीजिए, कम से कम हमारा एक इन्फॉर्मेशन से एक स्टेटमेंट तो एलिमिनेट हुआ, तो वन थर्ड तक तो हम आराम से पहुंचे इसमें, है ना। और इडुक्की भी देखिए एक दो बार रिपीट है इडुक्की, पिछले क्वेश्चन में पूछा गया है, तो ये कहाँ पर है? पेरियार नदी पर है, केरल में, ठीक है। तो ए का फोर, ए का फोर कहाँ पर, देखिए ए रहा आपका और फोर आप यहाँ पर है और है सी में, बी कट गया। देखिए फिफ्टी फिफ्टी तक पहुँच गए हैं। अगर आपको आगे इन्फॉर्मेशन आपको पता है तो आप टिक कर सकते हैं, नहीं तो दोस्तों छोड़ना तो है नहीं ये वाला क्वेश्चन, क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी तक पहुँच गए हैं। अगर इस तरह के चार क्वेश्चन आपके आए, अगर सपोज कीजिए आपने ए ए ही टिक कर दिया तो दो तो आपके ठीक हो ही जाने हैं, ठीक है ना। तो देखिए जो इसका जो राइट आंसर है वो सी राइट आंसर है, इसका सी राइट आंसर है। क्यों? क्योंकि जो माता टीला जो बांध है वो बेतवा नदी पर स्थित है मध्य प्रदेश में। तो बी का कौन सा है? बी का है फर्स्ट, बी का फर्स्ट राइट आंसर है। और बी का फर्स्ट कहाँ पर है? देखिए दोस्तों सी में है, ठीक है। तो राइट आंसर बन गया सी। तो अब आपके लिए यहाँ से इन्फॉर्मेशन क्या लेनी है आपको कि बेतवा आपको पता होना चाहिए, बेतवा नदी पर कौन सा बांध है, माता टीला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए सूची एक और सूची दो से आपको फिर मिलाना है। देखिए यहाँ पढ़िए आप, नागार्जुन सागर, शिव समुद्रम, जायकवाड़ी, टिहरी। देखिए ये चारों ही बांध इंपॉर्टेंट है, रिपीट है। शिव समुद्रम आपको पता होना चाहिए, नागार्जुन सागर पता होना चाहिए आपको, जायकवाड़ी पता होना चाहिए और टिहरी बांध पता होना चाहिए, ठीक है। तो नागार्जुन सागर बांध कहाँ पर है? कृष्णा नदी पर है, ठीक है। तो जो नागार्जुन सागर है तो दो का द, तो दो का द सबसे पहले देखते हैं कहाँ पर है, ठीक है ना, ए बी सी डी। तो केवल ए और बी में है, तो सी और डी को एलिमिनेट कर दीजिए, सिंपल सा है, ठीक है ना। और शिव समुद्रम कहाँ पे है? कावेरी में है, तो पहले का बी है, तो पहले का बी तो इन दोनों में है। जायकवाड़ी कहाँ है? आपकी गोदावरी पर है, तो थ्री का सी है, और थ्री का सी किसमें है? केवल और केवल ए ऑप्शन में है, तो ए राइट आंसर है। तो इस तरह से दोस्तों क्वेश्चन हमको हमें अटेम्प्ट करना होता है। सबसे पहले हमें उन ऑप्शन को चुनना होता है जो हमें बिल्कुल पता हो। जैसे हमें नागार्जुन सागर का पता है कहाँ पर है, कृष्णा नदी पर है, तो कृष्णा नदी हमने टिक कर दिया है। शिव समुद्रम का हमें पता है कहाँ पर है, कावेरी पर, हमने कावेरी टिक कर दिया है। तो इस तरह से हमें क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना होता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए जो पहला स्टेटमेंट है वह है रिहंद बांध सोन नदी की एक सहायक नदी पर है, हीराकुंड बांध महानदी पर है, तुंगभद्रा परियोजना आंध्र प्रदेश और कर्नाटक का संयुक्त उपक्रम है। जो फोर्थ स्टेटमेंट है मैथान बांध दामोदर नदी की एक सहायक नदी बराकर पर है। देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है देखिए कितने सारे इसमें बाँध दे रखे हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए रिहंद बाँध सोन नदी पर है, क्योंकि रिपीट है, रिपीट है। हीराकुंड बाँध महानदी पर, आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो आपको एक और दो तो एटलीस्ट पता ही होना चाहिए। ठीक है, तो एक दो आपको पता है तो एक और दो तो पक्का ठीक है। ठीक है, बेशक आपको मैथन बांधना पता हो तो एक दो आपका ठीक है। तो एक दो किस किसमें है, तो ए बी और डी, सी में नहीं है। तो आप वन थर्ड तक तो आप पहुंच ही गए हैं ना। क्वेश्चन जहाँ पर भी आप एक ऑप्शन को एलिमिनेट कर दें तो वो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना ही है हर हालत में। ठीक है, तो और तुंगभद्रा परियोजना आंध्र प्रदेश और कर्नाटक का संयुक्त उपक्रम है, तो ये भी आपका ठीक है। तो राइट आंसर है डी। फोर्थ भी आपका ठीक है कि मैथन बांध दामोदर नदी की एक सहायक नदी बराकर पर स्थित है। ठीक है, तो दामोदर की सहायक नदी कौन सी है, बराकर, और बराकर पे कौन सा बांध, मैथान। तो राइट आंसर कौन सा है, डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कालपोंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है, तो कहाँ पर है, अंडमान निकोबार में। तो इसका राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पुराना जल विद्युत स्टेशन कौन सा है, तो सिदराबाग। तो इसका जो राइट आंसर है वह है डी, डी सिदराबाग। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी, कहाँ पर की गई थी, तो दार्जिलिंग में। तो ए इसका राइट आंसर है। और उसका नाम क्या है दोस्तों, जो अभी यहाँ पे दे रखा है, सादरंग है ना, ये रहा, दार्जिलिंग के निकट सिदराबाग या सिदरापोंग। तो आपने देखा कि दार्जिलिंग में सबसे पुराना संयंत्र है प्रथम, तो उसका जो राइट आंसर है वह है ए, ए इसका राइट आंसर है। देखिए ये कुछ बांध दे रखे हैं और आपको स्टेट के नाम दे रखे हैं, तो आपको बताना है। देखिए फरक्का, घाटप्रभा, हीराकुंड, काकरापार, और आप पढ़ेंगे पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, गुजरात और कर्नाटक। देखिए फरक्का बांध को लेके आपको पता है विवाद है, किस किस के बीच विवाद है, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश, है ना। तो फरक्का बांध कहाँ पर है, पश्चिम बंगाल में होगा, सीधी सी बात है। तो ए का फर्स्ट, और फरक्का के स्थान से मतलब बांग्लादेश में गंगा प्रवेश करती है, तो ये पता होना चाहिए आपको। तो ए का पहला, ए का पहला किस किसमें है आपका, ए का पहला ए में है और आपका डी में है, तो बी और सी एलिमिनेट हो गया। देखिए इससे एलिमिनेट हो गया, ठीक है ना। और हीराकुंड बांध कहाँ पर है, महानदी पर है। और महानदी दोस्तों कहाँ पर है, उड़ीसा। हीराकुंड बांध कहाँ पर है, उड़ीसा। तो सी का टू हो गया, सी का टू किसमें है, केवल और केवल ए में है, तो ए राइट आंसर है, ठीक है। और घाटप्रभा कहाँ पर है, तो घाटप्रभा कर्नाटक में है, ठीक है, कर्नाटक में। तो आपको ए बी और सी बिल्कुल पता होना चाहिए, ए बी सी, ठीक है। बेशक आपको काकरापार ना पता हो, लेकिन आपको ए बी सी पता होना चाहिए। काकरापार कहाँ पर है, गुजरात में, किस नदी पर, ताप्ती नदी पर। देखिए अगला क्वेश्चन है, रिहंद परियोजना है उकाई। उकाई का हमें पता है कि उकाई कहाँ पर है, और देखिए रिहंद है, उकाई है, ये स्टेट है उड़ीसा, महाराष्ट्र। फिर पड़ता है हीराकुंड और कोयना, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो हीराकुंड बांध कहाँ पर है? उड़ीसा में है, ठीक है। तो हीराकुंड ये रहा आपका। और तो थ्री का जो है दोस्तों बी, वो सॉरी ए है, उड़ीसा। हीराकुंड का उड़ीसा हो गया, तो थ्री का ए। तो सबसे पहले थ्री का ए देखते हैं कहाँ पर है। थ्री का ए दोस्तों केवल और केवल ए ऑप्शन में, देखिए इसी से हमारा आंसर आ गया। देखिए बी में नहीं है, यहाँ पे, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, तो ए ठीक है, इसी से आंसर निकल गया। बेशक हमें कुछ इन्फॉर्मेशन पता हो या ना पता हो, ठीक है, जो हमें इन्फॉर्मेशन आती है केवल हमें उसको इम्प्लीमेंट करना है पहले, ठीक है। बेशक हमें रिहंद ना पता हो, उकाई ना पता हो, हीराकुंड तो पता होना चाहिए, कोयना, जबकि हमें रिहंद पता होना चाहिए, उकाई का भी पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिपीट क्वेश्चन है। हीराकुंड का भी पता होना चाहिए, कोयना का भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो इनको आप देख सकते हैं। देखिए रिहंद परियोजना गोविंद वल्लभ पंत सागर परियोजना के नाम से भी जानी जाती है। यह उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में पिपरी नामक स्थान पर रिहंद नदी पर निर्मित है। उकई गुजरात सरकार की प्रमुख परियोजना है। सूरत के उकई नामक स्थान पर ताप्ती नदी पर यह परियोजना निर्मित की गई है। हीराकुंड परियोजना उड़ीसा में है, महानदी नदी पर, ठीक है। कोयना परियोजना कोयना नदी पर है और कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए दोस्तों। अगला क्वेश्चन है गोविंद सागर, कोलेरू झील, उकाई, वुलर झील, इनमें से कौन सा ठीक नहीं है? तो कोलेरू झील कृष्णा, ये गलत है आपका, है ना। कोलेरू झील कहाँ पर स्थित है? गोदावरी और कृष्णा दोआब क्षेत्र में, तो बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कालागढ़ बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो कालागढ़ जो बांध है आपका रामगंगा नदी पर बना हुआ है, तो उसका जो राइट आंसर है वह है डी, डी इसका राइट आंसर है। देखिए तवा परियोजना कहाँ अवस्थित है? होस, होस, होशंगाबाद से, ठीक है ना, होशंगाबाद से तवा परियोजना अवस्थित है, तो राइट आंसर है सी, होशंगाबाद से संबंधित है ये तवा परियोजना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ब्यास नदी पर बनाया गया। देखिए बहुत फैक्चुअल क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट इतना नहीं है, ठीक है ना, पढ़ते हैं आगे बढ़ जाते हैं। मेजा बांध का निर्माण कहाँ पर हुआ है? कोठारी नदी पर, राइट आंसर है ए। ये इंपॉर्टेंट है आपका। तुलबुल परियोजना का संबंध किससे है? देखिए ये रिपीट क्वेश्चन मिलेगा आपको, तो झेलम नदी से है। तुलबुल परियोजना का संबंध किससे है? तो झेलम नदी, ठीक है। देखिए तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? झेलम। ये रिपीट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है और इम्पोर्टेंट भी है ये। अगला क्वेश्चन है कि बगलिहार पावर प्रोजेक्ट जिसके विषय में पाकिस्तान द्वारा विश्व बैंक के समक्ष विवाद उठाया गया, भारत द्वारा किस नदी पर बनाया गया है? चिनाब नदी पर। तो राइट आंसर है सी, सी राइट आंसर है, ठीक है। तो दोस्तों ये रिपीट क्वेश्चन है, ध्यान में रखना है आपको। देखिए अगला क्वेश्चन भी यही है, बगल विहार सॉरी बगलिहार पन विद्युत परियोजना जो हाल में चर्चा में रही स्थित है कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, तो राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सिंचाई परियोजना यहाँ पे दे रखी है इन्होंने और स्टेट के नाम दे रखे हैं, तो आपको बताना है कौन सा ठीक है। देखिए दमन गंगा और गिरना और पाम्बा, देखिए इनको आपको ध्यान से पढ़ना है। दमन गंगा, गिरना, पाम्बा और स्टेट के नाम पढ़ेंगे गुजरात, महाराष्ट्र और केरल। ठीक है, दमन गंगा भी गुजरात में है, गिरना महाराष्ट्र में और पाम्बा भी केरल में है। तो राइट आंसर कौन सा हो गया? डी, डी राइट आंसर है। ठीक है, तीनों इन्फॉर्मेशन सही दे रखी है यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन है, तपोवन और विष्णुगढ़ जलविद्युत परियोजना कहाँ अवस्थित है? तो तपोवन और विष्णुगढ़ जलविद्युत परियोजना कहाँ पर है? उत्तराखंड में। तो राइट आंसर है सी। देखिए ये इंपॉर्टेंट है और ये रिपीट मिलेगा आपको क्वेश्चन। देखिए महाकाली संधि निम्न में भारत और किस देश के मध्य है? तो नेपाल। महाकाली संधि भारत और नेपाल के मध्य हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ छियानवे में। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन एक सही सम्मिलित नहीं है? देखिए चार स्टेटमेंट है, तीन ठीक रहेंगे इसमें और एक ठीक कौन सा नहीं है, वो है राणा प्रताप सागर मध्य प्रदेश। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है बी, बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मीठे पानी की कल्पसर परियोजना अवस्थित है, तो कहाँ पर अवस्थित है? गुजरात में। तो राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो माही बजाज सागर परियोजना, देखिए कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है, बहुत फैक्चुअल है, तो उसका जो राइट आंसर है वो है बी। चंबल परियोजना कहाँ से है? राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, ये तो ये आपके गलत है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक राज्य में सुइल नदी परियोजना है? तो कहाँ पर है दोस्तों? ये आपकी हिमाचल प्रदेश में। तो राइट आंसर है डी, डी राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है, शक्ति परियोजना स्टेट के नाम आपको बताना है कौन सा इनमें सही सम्मिलित नहीं है। जवाहर सागर, नागार्जुन सागर, शिव समुद्रम, गांधी सागर। देखिए शिव समुद्रम का संबंध किससे है? कर्नाटक से है, ना कि केरल से, तो यही ठीक नहीं है। तो राइट आंसर कौन सा हो गया आपका? सी राइट आंसर है। जबकि जवाहर सागर कहाँ है? राजस्थान में, नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश, गांधी सागर मध्य प्रदेश, ये ठीक है आपके। जबकि शिव समुद्रम कहाँ पर है? कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। देखिए नागल बांध, सरदार सरोवर परियोजना, नागार्जुन सागर, हीराकुंड बांध। आपको ध्यान से पढ़ना है बिल्कुल। सतलज नदी, नर्मदा नदी, गोदावरी नदी, महानदी, इनमें से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? देखिए नागार्जुन सागर गोदावरी, तो नागार्जुन सागर कहाँ पर है? कृष्णा नदी पर। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है सी, सी इसका राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीस्ता लो डैम प्रोजेक्ट तृतीय तीस्ता नदी पर प्रस्तावित है, इस प्रोजेक्ट का स्थल क्या है? तो कहाँ पर ये पे है? तीस्ता नदी कहाँ पर से उद्गम होती है? सिक्किम से होती है, ठीक है ना। और किधर को बहती है? पश्चिम बंगाल। तो राइट आंसर है कौन सा है? बी, पश्चिम बंगाल है। अगला क्वेश्चन है, तीस्ता जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है डी, सिक्किम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फिर परियोजना दे रखी है आपकी और ये दे रखी है नदी। अब देखो आपको ध्यान से पढ़ना है। रिहंद परियोजना, रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना, टिहरी बांध परियोजना, रामगंगा परियोजना। देखिए रिहंद परियोजना आपको पता होना चाहिए इसमें, और टिहरी बांध परियोजना आपको पता होना चाहिए, और पता तो आपको रामगंगा भी होना चाहिए। तो ए सी डी आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, ठीक है। तो रिहंद परियोजना कहाँ पर स्थित है? रिहंद नदी पर। और रिहंद किसकी सहायक नदी है? सोन की। तो ए का थ्री, ए का थ्री किस किसमें दोस्तों? ए और सी में, जबकि बी और डी ये आपके एलिमिनेट हो गए हैं, ठीक है। और देखिए जो टिहरी बांध परियोजना है वो कहाँ पर है? भागीरथी नदी पर। तो सी का टू, सी का टू किसमें है? सी का टू केवल सी ऑप्शन में, तो सी राइट आंसर है। देखिए ये रहा, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है ये वाला। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, तो किस नदी पर है? बेतवा नदी पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दुलहस्ती हाइड्रो पावर स्टेशन किस नदी पर अवस्थित है? तो चिनाब नदी पर। राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो दुलहस्ती, इंदिरा गांधी नहर, नागार्जुन सागर, उकई, इनको पढ़िए चिनाब, सतलज, कावेरी, ताप्ती। लेकिन नागार्जुन सागर, कावेरी तो ये गलत है। नागार्जुन सागर कहाँ पर है? कृष्णा नदी पर है, ठीक है। देखिए एग्जामिनर को हमें बाकी जो बांध है उनके बारे में बेशक ना पता हो, लेकिन जो इंपॉर्टेंट बांध है हमें उनकी लोकेशन पता होना चाहिए। लेकिन नागार्जुन सागर इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। उकाई तो आपको पता ही है, इंदिरा गांधी नहर भी पता है। तो नागार्जुन सागर कहाँ पर है? कृष्णा नदी पर। तो इसका जो राइट आंसर है सी। आगे बढ़ते हैं। देखिए जलाशय दे रखे हैं और स्टेट के नाम। देखिए भद्रा, भवानी सागर, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर। देखिए इतनी इन्फॉर्मेशन शायद ही कोई ध्यान रखता हो, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आपको बिल्कुल ही आइडिया नहीं हो तो उन क्वेश्चन को आप छोड़ भी सकते हैं, कि ज़रूरी नहीं है कि सारे क्वेश्चन हमें करने होते हैं। इतनी इन्फॉर्मेशन दोस्तों कौन याद रखता है, ठीक है। देखिए भद्रा कहाँ पर है? कर्नाटक में है, ठीक है। भवानी सागर कहाँ पर है? तमिलनाडु में।
गांधी सागर, देखिए गांधी सागर पता होना चाहिए आपको, ये तो चर्चा में रहता है, तो सी का टू मध्य प्रदेश में है। ठीक है, देखते हैं इससे आंसर निकलता है क्या। तो सी का टू पकड़िए आप, सी ये रहा आपका टू, ए वाले ऑप्शन में और डी में है, तो बी और सी तो एलिमिनेट हो ही गया आपका। तो फिफ्टी फिफ्टी तक आप हो सकते हैं इससे, इस ऑप्शन से, और छोड़ना आपको बिल्कुल नहीं है। इसका जो राइट आंसर है वह है डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए लिखा है यहाँ पे, भद्रा कर्नाटक, भवानी सागर तमिलनाडु, गांधी सागर मध्य प्रदेश, राणा प्रताप सागर राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो सरदार सरोवर बांध, तलैया बांध, गांधी सागर बांध, नागार्जुन सागर बांध। देखिए चारों इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल पता होना चाहिए आपको। तो सरदार सरोवर तो नर्मदा नदी पर है, गांधी सागर चंबल पर है, नागार्जुन सागर कृष्णा पर है, तलैया बांध आपका कोनार नदी पर नहीं है। ठीक है ना, ये कहाँ पर है? बराकर नदी पर। तो राइट आंसर कौन सा हो गया? बी, बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? देखिए पढ़िए आप, नांगल बांध, सरदार सरोवर परियोजना, नागार्जुन सागर, हीराकुंड बांध, सतलज नदी, नर्मदा नदी, गोदावरी नदी, महानदी। देखिए नागार्जुन सागर जो है वो गोदावरी नदी पर कहाँ है? कृष्णा नदी पर है। कितनी बार ये क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ रखा है, नागार्जुन सागर कृष्णा नदी। अगला क्वेश्चन है, गोविंद वल्लभ पंत सागर जलाशय कहाँ पर स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में है। राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है, गोविंद वल्लभ सागर स्थित है कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। तो राइट आंसर है बी, बी इसका राइट आंसर है। लेकिन नदियां हैं यहाँ पर और बांध दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा इनमें से ठीक है। तो बेतवा, महानदी, चंबल, ताप्ती। बांध पड़ेगा आप हीराकुंड, माता टीला। देखिए हीराकुंड पता होना चाहिए, माता टीला पता होना चाहिए, गांधी सागर पता होना चाहिए, और आपको जो काकरापारा है ना ये, तो ये भी रिपीट है। आपने देखा कि कितनी बार ये रिपीट हुआ है काकरापारा। ठीक है, तो आपको तो सबसे पहले इनमें जो हमें पता हो उसको टिक करता है। तो हीराकुंड जो बांध है वो कहाँ पर है? महानदी पर है, तो महानदी रहा, तो बी का फर्स्ट, तो बी का फर्स्ट से निकालते हैं क्वेश्चन सबसे पहले। तो बी आपका ये रहा और फर्स्ट केवल दोस्तों बी वाले ऑप्शन में, तो बी राइट आंसर हो गया। ठीक है, तो राइट आंसर बी है। देखिए पढ़िए आप, बेतवा नदी पर कौन सा है? माता टीला बांध। महानदी पर कौन सा बांध है? हीराकुंड बांध। चंबल नदी पर कौन सा बांध है? गांधी सागर बांध। ताप्ती नदी पर कौन सा बांध है? काकरापारा बांध। ठीक है, तो ये चारों बांध आपको पता होने चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है वह है गंडक, गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? ठीक है, तो बिहार उत्तर प्रदेश की। तो राइट आंसर है ए, ए इसका राइट आंसर है।
देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कौन सा राज्य प्रस्तावित किसाऊ बांध परियोजना से लाभान्वित होगा? ठीक है, तो किसान बांध परियोजना कहाँ पर है? टोंस नदी पर है। टोंस किसकी सहायक नदी है? यमुना की। ठीक है ना। तो और ये जो टोंस नदी है कहाँ से निकलती है? हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड की सीमा। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड कहाँ पर है? बी, बी इसका राइट आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन है, नदी घाटी परियोजना और ये नदी तिलैया बांध, पंचेत हिल बांध, राणा प्रताप सागर बांध, माता टीला बांध। देखिए तिलैया और माता टीला ये रिपीट है, तो हमें पता होना चाहिए कि माता टीला कहाँ है, बेतवा नदी। तुरंत क्लिक करना चाहिए। डी का फोर, डी का फोर दोस्तों केवल एक तो ए में है और सी में है, तो बी तो एलिमिनेट हो गया और डी भी एलिमिनेट हो गया, तो फिफ्टी फिफ्टी तक हम आराम से पहुंच गए हैं। और ये जो आपका राणा प्रताप सागर बांध है ये कहाँ पर है? चंबल नदी पर, तो सी का टू, और सी का टू दोस्तों कहाँ पर है? सी रहा, केवल ए में है, है ना। तो उसका जो राइट आंसर है वह है ए, इसका राइट आंसर हो गया। तो ये आपको पता होना चाहिए। तिलैया बांध कहाँ पर है? बराकर नदी पर। वही कुछ रिपीट बांध है, उन्हें ही बार बार एग्जामिनर रिपीट करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जो अगला क्वेश्चन है वह नदी घाटी परियोजना और नदी रिहंद परियोजना, नागार्जुन सागर परियोजना, पोचमपाद परियोजना, माता टीला परियोजना। देखिए चारों बांध रिपीट है, ठीक है ना, बिल्कुल पता होना चाहिए आपको। तो रिहंद बांध कहाँ पर है? रिहंद नदी पर है, तो ए का थ्री है। तो देखते हैं इससे आंसर निकलता है क्या नहीं। तो ए आपका ये रहा और थ्री दोस्तों देखिए वन थर्ड पे पहुंच गए, बी सी डी में है। नागार्जुन सागर परियोजना कितनी बार रिपीट है? कृष्णा नदी पर है, तो बी का फोर, बी का फोर दोस्तों किसमें है? केवल और केवल डी में है, डी राइट आंसर हो गया। तो दोस्तों वही रिपीट क्वेश्चन पूछते हैं, माता टीला बेतवा नदी, पोचमपाद गोदावरी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा बांध सिंचाई के लिए नहीं है? तो शिव समुद्रम बांध सिंचाई के लिए नहीं है, तो उसका जो राइट आंसर है वह है बी। अगला क्वेश्चन, अति विवादित भबली प्रोजेक्ट निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। तो उसका जो राइट आंसर है वह है डी। अगला क्वेश्चन है, देखिए सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। देखिए दुलहस्ती, गांधी सागर, उकाई और तवा, और आप इनको पढ़ेंगे चंबल, चिनाब, तापी और तवा। देखिए बहुत ही ध्यान से इनको आपको क्वेश्चन को करना होता है। देखिए गांधी सागर और उकाई और तवा। तो सबसे पहले अगर आप देखें गांधी सागर बांध कहाँ पर है, तो चंबल नदी पर है। तो इसका जो बी का है वो बी का फर्स्ट आंसर है, ठीक है ना, तो बी का पहला हुआ है। और उकाई कहाँ पर है, तापी नदी पर। और सी का थ्री हो गया। तो सबसे पहले इनसे आंसर निकाल के देखते हैं। तो बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट दोस्तों केवल और केवल डी में है, तो डी राइट आंसर को देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन है एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए उकाई तापी नदी, तवा तवा नदी, गांधी सागर चंबल नदी, दुलहस्ती चिनाब नदी। देखिए वही रिपीट है। अगला क्वेश्चन है मलमपुझा बांध किस नदी पर अवस्थित है, तो मलमपुझा नदी पर। तो राइट आंसर है सी। अगला क्वेश्चन है सिंगरौली लघु विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है, तो उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो सिंगरौली लघु जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है चेरुथानी बांध किस नदी पर स्थित है, तो पेरियार नदी पर, ठीक है। तो उसका जो राइट आंसर है वह है ए। अगला क्वेश्चन है, देखिए सिंचाई यहाँ पे दे रखे हैं, सिंधमुख परियोजना है, नर्मदा परियोजना, जवाई, जाखम और ये ये लाभान्वित जिले। देखिए बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चन है और इस प्रकार के क्वेश्चन कहाँ यूपीएससी या यूपीपीएससी पूछते हैं, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वह ए है। आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर है। देखिए ये आप पढ़ सकते हैं, ये रहे, ठीक है ना, ये आप देख सकते हैं आप। जवाई परियोजना ये इस डिस्ट्रिक्ट के नाम है, बहुत फैक्चुअल है। कहाँ करोगे इन क्वेश्चन को, छोड़ देना, स्किप कर सकते हैं इन क्वेश्चनों को आप। अगला क्वेश्चन है कोल बांध परियोजना का निर्माण भारत में निम्नलिखित में से किस नदी पर हुआ था, सतलज नदी, ठीक है। इसका राइट आंसर है बी। देखिए इतना फैक्चुअल कौन पूछता है कि सिद्धमुख परियोजना कौन सा डिस्ट्रिक्ट से है। देखिए राजस्थान में पूछा गया है तो वहीं वहीं पर सारे राजस्थान के जिले हैं। देखिए हनुमानगढ़, चूरू, उदयपुर, प्रतापगढ़, तो जो राजस्थान के बच्चे हैं वही इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मंडल बांध परियोजना की नींव किस नदी पर बनाने की रखी थी, तो उत्तरी कोयल में। तो उसका राइट आंसर है डी। देखिए बहुत सारी चीज़ें करंट अफेयर में चर्चा में रहती है तो हमें वहाँ से भी तैयार करनी होती है। देखिए 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है और 2019 में चर्चा में था ये, नरेंद्र मोदी जी ने इसकी नींव रखी थी कहाँ पर, उत्तरी कोयल नदी पर। तो राइट आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है अलियार, ईसापुर और कंसाबाती जैसे ज्ञात स्थानों में क्या समानता है, तो ये जल भंडार है। तो राइट आंसर है डी, डी इसका राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की कौन सी सिंचाई परियोजना को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई परियोजना में शामिल किया गया है? ठीक है, तो कैलो सिंचाई परियोजना को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना में शामिल किया गया है। इसका राइट आंसर है बी, बी इसका राइट आंसर है। देखिए सूची एक को सूची दो से मिलाना है, बहुत ही फैक्चुअल है। शामिल राज्य ये बताओ, महानदी जल विवाद, हालांकि इन डिस्प्यूट को हम पढ़ते हैं, ठीक है ना, ये क्वेश्चन कर सकते हैं, आसानी से हो जाएगा ये, ठीक है। फिर भी देखिए कितना फैक्चुअल डेटा है कि कितने स्टेट से मिली हुई है, तीन है, पाँच, चार, दो। इसका राइट आंसर है ए। कैसे कैसे, महानदी जो जल विवाद है वो तीन राज्य शामिल है, गोदावरी में पांच राज्य हैं, नर्मदा नदी चार है, महानदी दो है। तो ये बहुत फैक्चुअल क्वेश्चन है, ये भी ये मैप बेस्ड क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस वीडियो में जो हमने क्या देखा है, हमने देखा है कि महत्वपूर्ण डैम कौन-कौन से हैं, ठीक है, और हमने देखा है कि उनका लोकेशन क्या है। देखिए इस चैप्टर को पढ़ने का तभी फ़ायदा है जब आप उनको ए फोर साइज शीट पर लिख लें, क्योंकि बहुत फैक्चुअल डेटा है और उनको याद करना दोस्तों रोज़ दस मिनट आप सुबह शाम कभी भी जब भी टाइम मिले उनको रिपीट रिवाइज करेंगे ना, तभी ये याद हो पाएगा, क्योंकि फैक्चुअल डेटा हमें बहुत जल्दी भूलते हैं। तो याद करने का क्या तरीका है, इनको आप ए फोर साइज शीट पर लिखें और बार बार रिवाइज करें, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम कृषि को पढ़ेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. अपनी पढ़ाई करते रहिए।